नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आकाश और आपका स्वागत है आकाश ग्राफिक्स के इस वीडियो tutorial में। दोस्तों आज हम जो टूल सीखने वाले हैं वो है paint brush tool and blob brush tool. तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों जो Paintbrush Tool है उसे हम फ्री हैंड स्केचिंग के लिए, ड्राइंग के लिए, फ्लोरल आर्ट्स, कैलीग्राफी, एक्स्ट्रा चीज़ों के लिए हम यूज़ करते हैं। हमारे पास Illustrator में 5 type of paint brush tool है। अगर मैं यहाँ पर देखूँ कि यहाँ पे मेरे ब्रशेस के प्रीसेट्स दिए हुए हैं एंड अगर ये ओपन नहीं है आपके में तो आप जा सकते हैं विंडोज़ में एंड यहाँ पे आपको मिलेगा ब्रशेस, शॉर्टकट F5। तो दोस्तों यहाँ से मैं different type of brushes use कर सकता हूँ। लाइक यहाँ पे अगर मैं चाहूँ तो चेंज कर सकता हूँ इन चीज़ों को। यहाँ पे बहुत सारे प्री डिफाइंड ब्रशेस दिए हुए हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों Illustrator में हमारे पास 5 टाइप ऑफ ब्रशेस हैं जो कि आप यहाँ ऑप्शन में जाकर देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरे पास कैलीग्राफी ब्रशेस है, स्कैटर ब्रशेस है, आर्ट ब्रशेस है, ब्रिस्टल ब्रशेस है एंड पैटर्न ब्रशेस है। तो इनमें से कुछ देखते हैं हम। मैं इन्हें डिलीट कर देता हूँ। अगेन यहाँ पर जब मैं आता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास एक लाइब्रेरी है ब्रशेस की जिसमें special arrow, standard arrow patterns, pattern arrow ये सारे दिए हुए हैं। तो अगर मैं इनमें से कोई एक ओपन करूँ तो यहाँ पे मैं देख सकता हूँ कि मेरे पास टाइप ऑफ एरोज हैं, मैं ड्रॉ कर सकता हूँ इनको। दोस्तों स्कैटर ब्रशेस की तरफ आएँ तो यहाँ पे मुझे डेकोरेटिव Brush के अंदर मिलता है डेकोरेटिव स्कैटर ब्रशेस, जिसमें बहुत सारे पैटर्न्स दिए हुए हैं यहाँ पे प्री डिफाइंड। इनमें से मैं एक लेता हूँ और यहाँ पे मैं उन्हें ड्रॉ करता हूँ।
तो आप इन्हें फ्री हैंड्स यूज़ कर सकते हैं, बिल्कुल जैसा पैटर्न आप ड्रॉ करना चाहें। तो दोस्तों ये हुआ टाइप ऑफ ब्रशेस। और अब देखते हैं paint Brush के प्रीफरेंस ऑप्शंस को, जिसके लिए हमें जाना पड़ेगा यहाँ Brush टूल पे, और यहाँ पे आप डबल क्लिक करें तो आपका Paintbrush tool का प्रीफरेंस ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे जो पहला ऑप्शन है वो है फिडेलिटी का, जिसका मतलब ये है कि अगर इसकी वैल्यू मैक्सिमम है तो आपके जो एंकर पॉइंट्स हैं वो बहुत कम हो जाएंगे, एंड वाइस वर्सा अगर इसकी वैल्यू बहुत कम है, लाइक कम कर देता हूँ तो जो एंकर पॉइंट्स है वो बढ़ जाएंगे। जो नेक्स्ट ऑप्शंस दोस्तों यहाँ पे है वो है fill new brush stroke, keep selected and edit selected path का। तो अगर मैं इनमें से फील, जो कि पहला ऑप्शन है उसे देखते हैं, न्यू ब्रशेस सेलेक्ट करता हूँ तो जो भी कलर मेरे फील में है, फील पैनल में है, वो Brush के साथ फील होते जाएंगे। देखिए ये जो कलर है वो मेरा Brush के साथ फील हो रहा है। यहाँ पे मैं एक नॉर्मल Brush ले लेता हूँ यहाँ पे, एंड कीप सेलेक्टेड अगर मैं इसको भी ऑन करता हूँ एंड अब फील न्यू brushstroke के ऑप्शन को हम क्लोज कर देते हैं, अनसेलेक्ट कर देते हैं, तो अगर मैं अब ड्रॉ करूँ तो मेरा नॉर्मल पाथ ड्रॉ हो रहा है, नॉर्मल स्ट्रोक ड्रॉ हो रहा है, बट वो सेलेक्टेड है, जो कि मेरे कीप सेलेक्टेड के ऑप्शन को चेक करने के बाद हुआ। अगेन मैंने ओवरलैप ड्रॉ किया, बट अभी भी ये अलग है क्योंकि मेरा edit selected path option check नहीं है। अगर मैं इसे चेक कर लूँ तो जब भी मैं ड्रॉ करता हूँ कीप सेलेक्टेड ऑप्शन और एडिट सेलेक्टेड पाथ के साथ, तो मुझे ये ऑप्शन मिलता है कि मैं जो भी ड्रॉ कर रहा हूँ वो मर्ज हो जाएगा आपस में। दोस्तों I hope कि आपको Paintbrush tool समझ आ गया होगा। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप उसे कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं। तो दोस्तों जो नेक्स्ट टूल हम देखने वाले हैं वो है Blob Bursh tool. तो Blob Bursh tool मैंने सेलेक्ट कर लिया है, Blob Bursh tool मैंने सेलेक्ट कर लिया है एंड इसके रिसाइज के लिए आपको लेफ्ट राइट स्क्वायर ब्रैकेट आप यूज़ कर सकते हैं इंक्रीज और डिक्रीज करने के लिए साइज को। तो दोस्तों अब देखते हैं कि हम Blob Bursh tool से का यूज़ क्या कर सकते हैं। आप Blob Bursh tool से कैलीग्राफी भी कर सकते हैं। यहाँ पे मेरे पास एक फ़ाइल है जिसे हम Blob Bursh tool के हेल्प से कलर करेंगे। दोस्तों मैं आपको इसका लेयर दिखाना चाहता हूँ कि मेरा जो शेप है वो ऊपर के लेयर पे है एंड जिस पे मैं paint करूँगा वो लेयर नीचे है। तो मैं Blob Bursh tool लेता हूँ और यहाँ पे मैंने कलर सेलेक्ट कर लिया है एंड अब paint करेंगे। तो दोस्तों मैं कुछ ऐसे फ्री हैंड paint कर सकता हूँ इसको एंड जो कलर बाहर जा रहे हैं या नहीं हो रहे उन्हें मैं बाद में इरेजर टूल की मदद से ठीक कर सकता हूँ। जूम कर ले, थोड़ा सा साइज में कम कर लेता हूँ और मैं इन्हें इरेजर टूल की मदद से। तो दोस्तों इस तरह ब्लॉब Brush के हेल्प से आप कलर फिल कर सकते हैं। तो दोस्तों I hope कि आपको paint brush tool and blob brush tool का यूज़ समझ आ गया होगा। अगर आपको अभी भी कुछ डाउट है तो आप उसे कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर देने की कोशिश करूँगा। एंड दोस्तों अगर आपको मेरा चैनल हेल्पफुल लगता है तो आप प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करें, शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे सीख सकें। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, thank you and bye bye.